आज हम मनायच सीथ कबाब पिर्याली बना रहे हैं यह आदा किलो चावल लिए हमने यह बास्मती चावल है इसको हमने तीन गलास पानी दालके उबा ले उसके अंदर काले मिज़ दाले तालचीनी दाले इलाइची दाले और जीरा दाले और लॉंग दाले दालके उबा ले और चान लिए देखो कैसे एकदम फस्कला चावल बन के लिए 5 प्यास को हमने विरिस्ता बना के रखिए इसमें से 100 गिराम किरिम लेंगे 200 गिराम धही लेंगे कोत्मिर लेंगे और ये एक प्याली बर के मायनुस है ये मायनुस भी लेंगे और दो लिब्बु का रस है और ये उपर लगाने के लिए मिर्ची है ये दो मिर्ची य हमने 2 टेबादल स्पून भर के अमुल मसका लियाएं ए काजू ये पंदरा गाजू ये पंदरा बदाम है चिले के लिए ये बदाम को भी और काजू ये देखो बदाम को चिले के लिए अब ये मसाला देखो हमने 4 मील्ची को बारी काटके रहे है आदा टेबा ये आदा टेबल स्पून हमने जिरा लिए, आदा टेबल स्पून चिकन मसाला लिए, आदा टेबल स्पून कारी मिल्च लिए, आदा टेबल स्पून चिली फिस लिए, आदा टेबल स्पून चाट मसाला लिए, एक टेबल स्पून अद्रक लसन का पेज लिए, आदा टेबल स्प मसाला 1-5 टेबोलि स्पून है चिकर मसाला आधा टेबोल इस्पून सफेद मिर्च छेव एह आधा डेबोलि स्पून चाथ मसाला है आधा टेबोलि अब आधा बिर्यानी केले रखेंगे अभी पूरे मसारी जो दिखाए ना आको वो पूरा दालेंगे पूरा वीडियो देखना, आधा ने देखना वीडियो के लाध में मैं बात करने वाणिँ वसके लिम्बु देखो, दो लिम्बु का रज दाले अभी चिकन दालेंगे कोटमीर फुदीना दूनू कोटमीर फुदीना या ये पूरी मिर्ची दालेंगे मिर्ची आप अपने टेस की इसाफ सेख़़ए अब एक सीप कबाब का मसाला तयार है बस किला पीस लिए अभी कोईले को भाब दिये हमने कोईला जला के लिए अभी इसकी भाब देंगे देखो जल्दी सेव डखकर रख देंगे अब पुरी भाब जाने तक इसको रखेंगे तो अच्छा सवाद आएगा इसको फस किला फिकता तेश्टी बनाने का तेश्टी खाने का अब देखो धैं, किरीम, मायनीज और काजी बदा एक साथ पीसेंगे मिक्सर में उसकी वाब जाने तक मुस्सरा पिसके लेंगे किरीम दाद दिये, साथ गिरांग से ज्यादा गिर गिर गया अभी इसको फिसेंगे देखो मसारा पुरा पिसके लेक्या आए देखो भाब चली गई, अभी कोईला निकालेंगे और इसके सीग बनाएंगे हाथों में तेल लगा देंगे पेन को भी तेल लगा दिये अभी इसके उपर सीग बनाएंगे देखो फस क्लास सीग बन गया ऐसे सारे बना देंगे बाद में आपको बताएंगे प्राइपान गरम करने रखे थे हमने सीग बनाने लिए जबी अभी इसके अंदर मस्का दालेंगे मस्का दाल दिये इस मस्के में ही बनता है सीग ऐसा बनाओ तुम लोग बहुत तेश्ती लगताएंगे अपने परिवार को फिलाओ तब खा के खुछ हो जाएंगे अभी पाची ने देखतर से पकाएंगे अभी पाची ने देखतर से पकाएंगे तो पर्टी दरेंगे देखो स्टीक कबाब बनके तयार है अभी इसको उताने लिटालेंगे अभी दूसरे पूरे प्राय करेंगे बाच दुगताएंगे अभी तेल दाने अभी अतरक रसन का अभी पूरे मसाले दाने अभी पूरे मसाले दाने अतरक रसन अच्चे से बुने मसाला दाने अभी ये विरिस्ता दाने अच्चे से चुरट के दानेंगे उसको अभी पीश के लाए मसाला वो दालतेंगे अच्चे से पकाएंगे उसको धई, काजू, बदाम और क्रीम नमक दालेंगे साध अनुसार साध अनुसार नमक दाल दिए मसाले को हमने बीफ मिलिट्रक अच्चे से भुने इसको अब देखो मसाला हो गया ताया एक दम फस किलास अब यह हम बिज्यानी के थर लगाया होता ताया मसाले से तेल अच्चे से छुटना मंगता अइसा इतना पकाने का इसको टेस हुबर के आएगा देखो हमने पहले चावल दाले फिर भिरिस्ता दाले फिर हमने कोत्मीर बुदिना दाले अभी उसके अंदर सीप लसीक लगा दिये भी मसाला दालेगी प्रिप को पड़ता अदर पिर पड़ता अभी तमाला हो गया अभी जो आदे चावल हमने रखे थे न वो चावल दाल दिये अभी कोत्मीर बुदिना बिरिस्ता दालेंगे और मिर्ची दालेंगे मिर्ची दालेंगे और सीख लगा देंगे किप्थी पाड़ पूंचे अभी इसपे ढफता रखेंगे पात मिनिट फास ग्यास पे और फिर चूलो ग्यास पे पात मिनिट पकाएंगे चावल पकेवे अच्छे इसी भाप आ गई ना तो समचने का बिलियान तयार हो अभी इसको हम दिशावट करके बता रहेंगे मलाइसी कबाब बिर्यानी बनाए एक दब टेश्टी पस्किलास बनेगे लाइक करो शेर करो सस्क्राइड करो बेल वजाओ तो मेरी रोज की नहीं नहीं रेसिपी आपको देखने को मिलेगी प्लीज अल्ला आफीर अभी मेरे एक रिक्वर्स सुनो आप कमेंड में लिखे हैं सब लोग ने के दो तीन जनने लिखे हैं के खाला को बनाने बोलो तू मत बनाओ खाला को खाला का हाथ दिखना मंगता खाला की आवाज सुनना मंगता ऐसा बोल रहें तो प्लीज आप मेरी पस सुनो के मेरे पाउं में जखावाई मेरे वो खरा रहने होता नहीं मेरी कमबर बहुत दुखती पाउं बहुत दुखता है इसके लिए मैं बैटे बैटे जो होता हो करती हूं बाकी पूरा हफसा करती है तो मेरी बेटी है न, तो करी तो क्या हुआ, लेकिन आपको नहीं पसंद तो कोई बात नहीं, लेकिन आदा तो करेगी खरे रहे के, बाकी का मैं करूंगे, इंशाला, अल्ला आफिस, अल्ला आफिस,